नमस्ते प्यारे बच्चों स्वागते आपका रामरूप सर्मा चैनल पर और मैं हूँ रामरूप सर्मा और बच्चों 30 दिन अब आप लोगों के सैसन वन के एक्जाम में रह गए अगली मंद की जो 21 तारिक होगी उसमें आप लोगों मैंसे कुछ लोग पहले वाले एक्जाम में बैठे हुए होंगे और यह जो एक्जाम है बच्चे आपके लगातार चलेंगे तीसतारिक तक लेकिन मुझे थोड़ा सा डाउट ऐसा लग रहा है कि दस दिन एक्जाम होने बहुत मुश्किल सी बात है नौलाख बच्चे हलाकी करीब रजिस्टर हो चुके हैं और अब कुछ दिन जो है रिकवरी के लिए ले गए हों ठीक है ना ठीक है चलिए तो तीस दिन बचे हुए यानि कि काउंटडाउन अब सुरू हो गया है और आपकी पढ़ाई का जो लेवल है वो बहुत अच्छा हो जाना चाहिए और आपको कुछ चीजों को बच्चों कौपी पर लिख दी जिएगा ती आपको हर रोज एक टैस्ट कम से कम देना है और अगर आप दो या तीन गटे का यह टेस्ट दें यानि कि जादा से जादा क्वेस्चन का यह टेस्ट दें तो बहुत बहतर रहेगा अब ही तीस दिन बचे हुए 30 के 30 दिन आपको टैस्ट यह इसकाम के लिए अनकेडमी ने बच्चो आपके लिए बहुत बड़ी फैसिलेटी प्रोवाइड कर दिया आपके लिए बहुत बड़ी अपॉर्चनेटी प्रोवाइड कर दिया और वो है IITJE super 30 test series और यह test series भी है बच्चो 100% आपके लिए free केबल आपको इसे enroll करना है और enroll करने के लिए मैं आपको code बता देता हूँ code है R-A-M-R-O-P-1-0 यह test series भचो इस test series में 20K learners already enroll हो चुके हैं और आपका अब इंतिजार है और आप भी अब देर मत लगाएगा मैं इससे पहली वीडियो में आप लोगों के लिए 30 दिन की best strategy बता दिये और उसमें सबसे पहला जो point है वो है बचो chapter wise test और chapter wise test को आप कहां से ढूड़ेंगे इतने अच्छे question आप कहां से लाएंगे तो ऐसी चिंता करने की आपको बिल्कुल कोई जरुत नहीं है आप केबल अनकेडमी पर आनकेडमी पर आयाटी जेई category में आकर मैंने आपको लिंक यहां पर दे दिया है आप डरक्टी पहुंच जाएंगे ठीक छे वजए पाचास हजार रुपे तक का prizes बच्चों के लिए lucky winners के लिए दिया जा रहा है यह जो आप लिस्ट यहां पर ध्यान से देख रहे होंगे तो सबसे पहले तो मैं इन बच्चों के लिए congratulations बोलना चाहूंगा और आप भी इन में से एक नाम अगले week में हो सकते हैं आप बस तुरंट के तुरंट आप enroll करें और enrollment का जो course है बच्चों वो बिलकुल भी ना भूले र-A-M-R-O-P-1-0 तो आप test भी देंगे आपके question भी तयार होंगे आपके PYQs भी तयार होंगे आपके NTA अभ्यास के भी question इसके अंदर है most expected questions भी इसके अंदर है और साथ की साथ आप प्राइज के भी अपदार हो सकते हैं ठीक है ये जो test नीजए बच्चों इंडिया के best top educators ने तयार की गई है उन educators ने तयार की है जो educator हर साल एक से सौ तक की rank में कैई सारे बच्चों को लाने में मदद करते हैं All India rank पर बच्चों ये test है और ये हर रोज साम को 6 बज़े होता है 30 मिनट का और इसमें केबल और केबल 15 questions होते हैं पांच question physics के होते हैं पांच question chemistry के होते हैं और पांच question होते हैं mathematics के यारि कि chapter wise test ये है ये जो total question है आपके 15 हो जाएंगे अगर आपने 30 question यहां पर कर दिये तो आपके जो total question है वो 450 तयार हो जाएंगे और ये वो 450 questions होंगे बच्चो जिन में ऐसे कैसारे question as it is आपके session 1 और session 2 में आने वाले मैंने link आपके लिए description में दे दिया है ठीक है ना enrollment करने के लिए मैं एक बारी अपना code फिर दुबारा से आप लोगों के लिए बता जिता हूँ आर ए एम आर डवलो पी और वन जीरो ठीक है ना तो इस टेस्टीच में आप enrollment होना बिलकुल भी नहीं भूलिएगा और prizes भी आपको मिल सकते हैं आपकी बहुत अच्छी practice यहां पर हो जाएगी चलिए अब जो बच्छो मेरी साथ बजे नौ बजे और ग्यारे बजे अनकेडमी के ITJE category में मेरी class होती है बिलकुल फिरी class है बच्छो मैं आपको यहां पर chemistry पढ़ा रहा हूं मेरा schedule मैं आपके लिए यहां पर दिखा देता हूं कि कल कल यानि कि आज ही है ना आज साथ बजे जो मे बच्छो यह भड़ी class होगी chemical kinetics दो question जही में में आ जाते हैं और साथ की साथ मैं आपको solutions वन सौट में सभी के लेके आऊंगा तो पी वाई क्यू के थू तो इन classes में आप लोग जरूर जुरिएगा 22 तरिक का भी schedule मैं आपके लिए यहां पर बताईता हूं थर्मो डाइनो यहां से दो question भी आ जाते हैं इसे आप मेरे साथ में जरूर जोइन करिएगा electro chemistry तो कभी छोड़ना ही नहीं चाहिए है और पी block element से भी आपका question आएगा यह साथ वजे नो बजे और ग्यारा वजे की मेरी class यहां पर होगी तो चलिए हम मैं आपको ले चलता हूं जो मेरा आने वाली है सैसन बन की वो क्या होगी हर category के according तो इसे आप note कर ले और जल्दी से जल्दी देख मिले cut off मैं आपको यहां बतायता हूं सबसे पहले बच्चों आप लोगों के लिए journal के लिए यहां पर मैं बतायता हूं ठीक है ना बच्चों ध्यान रखना है percentile और rank और marks as it रहते हैं के वर बदलता है तो cut off बदलता है तो journal के लिए जो cut off है बच्चों वो आपकी रहेगी यहां पर 90 से लेकर 90.4 percentile में last year बच्चों यह cut off 88 percentile गई थी इस बारी इस cut off के percentile के बढ़ने के पूरे पूरे चांस है बच्चों ठीक है ना दूसरा आपको मैं बता देता हूँ फिर उसके बाद मैं EWS के लिए यानि कि general EWS के लिए और general EWS के लिए आपको पता होगा कि आप लोगों ने अपना certificate 112022 के बाद में या 112022 को आपने लिया हो बनवाया हो इसू किया हो हाना यहां पर जो cut-off है बच्चों EWS general की जो cut-off है वो 60 से 62 के बीच में percentile की बीच में जा सकती है last year जो यह cut-off गई थी बच्चों वो 66 percentile गई थी आपकी बारी ऐसा मुझे लगता है और ऐसा ही है कि जो general EWS की candidate है वो बहुत कम है हाँ चलिए अगली बात पर मैं यहां पर आजाता हूं आप लोगों के लिए और अगली ही जो category है वो है हमारी OBC हाना OBC केबल category बिल्कुल ना समदे बच्चों आप तभी OBC category का फाइदा उटा सकते हैं जब आपने उसे centralized कर लिया हो यानिकि वो OBC NCL में चले गई हो तो यह जो cut-off है बच्चों वो 70 से 74 के बीच में जा सकती है और last year जो यह cut-off गई थी बच्चों वो 67 percentile गई थी अब मैं आपको बता जिता हूँ बच्चों SC और ST category के लिए category का बहुत बड़ा यहां पर फरक पड़ता है बच्चों SC और ST के category के लिए आपको की जो cut-off है SC की cut-off आपकी 50 तक जा सकती है जादा से जादा और ST की जो cut-off है वो 39 तक जा सकती है यानि की बहुत कुछ 2021 के similar आपकी यहां पर cut-off रहनी है तो इसके लिए बच्चों आप अच्छे तरीके से महनत करिएगा केवल आपके पास में है तीज दिन और आपको साम, दाम, दंड, भेद, चारो, नीतिया आपको यहां पर अपना नहीं है मैंने आपको एक बहुत अच्छा रास्ता बता दिया है के आनकेडमी के ITJE काटेगरी में आप जुड़ जाएगे अगर आप तीन मेहने का सबस्क्राइब सर ले सकते हैं तो वैलन गुड और अगर नहीं भी ले सकते हैं में और सुपर थर्टी टेस्स में आपको बहुत हैल्प यहां पर मिल जाएगी ठीक है और बचो एक बात और ध्यान रखें कि आब आपको रिवीजन जादा से जादा करना है टेस्ट पेपर जादा से जादा करने चैप्टर वाइज टेस्ट आपको जादा से जादा देने नए जो concept है वो आप तब करें जब आपके पास में दिन के schedule का time table में से time बच जाए ठीक है ना और मेरी जो class है बच्चों 7 बजे 9 बजे और 11 बजे होती है daily उस class को आप जरूर join करें और मुझे यहाँ पर follow आप तुरंत कर लीजीगा ठीक है तो वीडियो को share करें बच्चे ज साथ बजे quantum numbers पर 9 बजे chemical kinetics पर और जेए मेंस 2022 के solutions मैं लेके आ रहा हूं रात को 11 बजे और ये class बिलकुल ही free class है वीडियो को share करें thank you so much and all the very well